और अब खबर जोंसार बागते हिर्दय नगरी सया से सया जहांपर की परेटवों को लुभाने के लिए और शहर की सुंदर्ता को बढ़ाने के लिए ग्राम पंचैट नेवी की उपरधान अमनकौर के द्वारा सया के मुख्य बादार के तोराई पर एक सेलफी पॉइंट का स सया में है जिया आपको मैं बता दू ये काम अकसर ग्राम पंचैट की तुनेवे पर्तिनिदी के होने चाहिए थो लेकिन ये ग्राम पंचैट की पर्तिनिदी के नहीं है और नहीं ये ग्राम पंचैट की पैसे के माजम सक्ये गए है ये काम ग्राम पंचैट नेवी की उपर कितना लगा होगा जिस कारण उन्होंने अपनी गाड़ी कमाई की परवा किये बिना इस सया की सुन्दर्ता के लिए एक खुब तुरत आइडियाज निकाला और इस आइडियाज के अनुतार ये सेल्फी पॉइंट उन्होंने सया के मुख्य बाजार में लगवाने का काम किया है और शायद ऐसा इसलिए भी अमनकौर के दिमाग में आईडिया आया होगा क्योंकि सया जौनसार बाउर का वो केमर बिन्दू है जहां से पुरे जौनसार बाउर के लोग गुजरते हैं और आज के बाद जब भी जौनसार बाउर के लोग उस रास्ते से गुजरेंगे त लेकिन शायद सरकारी संपति से, ग्राम परधान के माध्यम से, ग्राम पंचायद के पैसे के माध्यम से लेकिन सया के शहर में यदि ये सेल्फी पॉइंट आपको दिख रहा है तो इसके पीछे अमनकौर का एक सामाजी की योगदान है अमनकौर ग्राम पंचायद नेवी क कमाई लाते तो ग्राम पंचाइक के नाम से है लेकिन वो सिर्फ और सिर्फ अपनी मोठी पगार के लिए जेब भरने का काम कर जाते हैं वहीं दूसरी ओर ग्राम पंचाइक नेवी के उपरधान अमनकौर जैसे भी लोग है जो अपने नीजी पैसे का उपयोग करके अपनी श सब्सक्राइब को लेकर अपनी जैसे आपने बनाए अच्छी बात है लगवा कितने की लागत से बनाओगा और इसका मकसद क्या है कर दो तोड़ा से इन्हांस करने के लिए हमने इसे बनाएं या यह सरकारी मदद से बनाए या खुद की मदद से ने यह सरकारी मदद से नहीं बनाए यह हमारे से इसे